नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और जो भी छात्र छात्राएं 2021 से 24 सेशन के हैं और वो लगातार यही पूछे कि एडमिट कार्ड कब से मिलना शुरू होगा, तो देखिए जैसा कि आज के रिपोर्ट में भी सुबह में हमने बताया था कि आ, कल तक यानी कि तेरह तारीख तक जो है परीक्षा फॉर्म ही भरा गया है और आज है चौदह तारीख। चौदह तारीख को एक नोटिस जारी की गई है जिसमें कि बताया गया है कि कुछ परीक्षाएं कैंसिल हो रही हैं, मतलब किसी एक स्पेसिफिक डेट की परीक्षा जो है रद्द की जा रही है 2021 से 24 सेशन की। जैसा कि आप सभी को पता है, आप लोगों का जो है परीक्षा कार्यक्रम आ चुका है और उसी परीक्षा कार्यक्रम के अनुसार जो आप लोगों का परीक्षा होगा, सिर्फ एक जो है डेट का परीक्षा रद्द किया गया है। वो कौन सा डेट का वो हम बताएंगे। इससे पहले हम आप सभी को बता दें कि आप लोग अब अपनी जो तैयारी जो है समय से करते रहिए और आपका जिस दिन जो परीक्षा है उससे एक दिन पहले हमारे चैनल पे वीडियो बना करके बता दिया है कि कल कौन से सब्जेक्ट का परीक्षा है, किस समय पे परीक्षा है। तो इसके लिए आप लोग जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक के नहीं किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जो है उसके बगल में उसका नोटिफिकेशन ऑन करके ऑल पे कर लीजिए। हर एक अपडेट जो है आपको हमारे चैनल पे बिहार यूनिवर्सिटी के एग्जाम के रिगार्डिंग और बिहार यूनिवर्सिटी की अपडेट मिलती रहेगी। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ सब्सक्राइब अगर नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, शेयर नहीं किया दोस्तों के बीच तक तो शेयर कर दो, ठीक है। इस वीडियो को लाइक भी कर दो। और यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो ये नोटिस देख रहे हैं, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर का है ये। और सूचना के अनुसार यहाँ पे देख रहे हैं, आदेशानुसार सूचित किया जाता है कि टीडीसी पार्ट वन परीक्षा 2022 सत्र 2021 से 24 की दिनांक 21/10/2022 को होने वाली प्रतिष्ठा की परीक्षा अपरिहार्य कारणवश जो है दिनांक 2/11/2022 को जो है पूर्व पूर्व निर्धारित समय पर एवं जो केंद्र है उस पर जो है होगी। यानी कि जो डेट है उसे एक्सटेंड कर दिया गया। 21 को जो होने वाली परीक्षाएं, जो जो सब्जेक्ट की 21 तारीख को होने वाली परीक्षाएं हैं उसे कैंसिल कर दिया गया। अब 21 को कौन सी परीक्षाएं हैं ये जो है आपको देखना रहेगा रूटीन में। रूटीन आप सभी के पास होगा, अगर नहीं है तो आप लोग जो है रूटीन वाला वीडियो देख लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक के Question Bank को परचेज़ नहीं किया है परीक्षा की तैयारी करने के लिए, Question Bank को परचेज़ करिए। प्रीवियस फाइव ईयर के क्वेश्चन उसमें मिलेंगे और वही क्वेश्चन जो है रिपीट मोड पे यूनिवर्सिटी में पूछे जाते हैं, इसीलिए Question Bank ज़रूरी है। आप Question Bank को ऑनलाइन के माध्यम से परचेज़ करिए। परचेज़ करने का पूरा प्रोसेस वाला वीडियो जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, उससे देख करके कर लीजिए। परचेस करने के बाद आपके ईमेल आईडी पे जो पीडीएफ फॉर्मेट में Question Bank आ जाएगा। अगर आप बीए के स्टूडेंट हैं तो बीए का Question Bank परचेस करिए। हर एक सब्जेक्ट का Question Bank मिलेगा, subsidiary as well as honours, आपका जो भी सब्जेक्ट का क्वेश्चन चाह रहे हैं वो मिल जाएगा। सिर्फ A I H and C, ancient history और संस्कृत को छोड़ करके और उर्दू को छोड़ करके, इन सभी का Question Bank नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो आ, बाकी सारे सब्जेक्ट का आपको Question Bank मिल जाएगा।
b.com के स्टूडेंट है b.com वाला खरीदेंगे और b.sc के स्टूडेंट अगर आप हैं तो b.sc वाला जो है Question Bank आप लोग परचेस कर ले और उसी से तैयारी करें, उसी से क्वेश्चन लगभग टाइम जो है पूछे जाते हैं और आते भी हैं, क्योंकि प्रीवियस जो आपके सीनियर बैच के स्टूडेंट थे उनसे वो क्वेश्चन पूछे गए थे, तो उसी से मिलता जुलता क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, आपको उसका जवाब लिख करके देना रहेगा। ऑब्जेक्टिव कोई भी परीक्षा नहीं हो रही, सारी परीक्षाएँ सब्जेक्टिव ही हो रही हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं शेष परीक्षाएँ पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार ही जो है संचालित होगी, यानी कि जो पहले से जो निर्धारित समय है, टाइम है, डेट है, उसी डेट पे होगा। बस 21 तारीख वाला परीक्षा 2 तारीख को लिया जाएगा, यानी 2 नवंबर को होगा। इससे 21 अक्टूबर को जो परीक्षा होने वाली थी वो अब दो, दो नवंबर को ली जाएगी। बस यही एक अपडेट थी। बाकी अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वो नीचे कमेंट कर लीजिएगा। रही बात एग्ज़ाम सेंटर की, यानी कि परीक्षा केंद्र की, परीक्षा केंद्र का जो सूची जो पहले जारी किया गया था, जैसा कि उसे बताया गया कि रद्द कर दिया गया है, और अब आपका जो परीक्षा केंद्र एक्चुअल में कब पता चलेगा, जब आपको आपका एडमिट कार्ड मिलेगा। इसके बीच में अगर कोई नोटिस आ जाता है तो आपको बता दिया जाएगा। तो आप लोग जो है हमेशा जो है वीडियो को वॉच करते रहिए और अपनी पढ़ाई जारी रखिए और Question Bank से तैयारी करते रहिए। बाकी आपका एडमिट कार्ड सोमवार से मिलना शुरू हो जाएगा, जैसा कि बताया गया है। रविवार को जो है आपको अपडेट दे दिया जाएगा या उससे पहले कोई अपडेट आता है आप लोगों को अपडेट कर दिया जाएगा। तो तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।